तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि अभी कुछ टाइम पहले ही UPSC ने यहाँ पे प्रोग्राम बताया है 2021 में जो भी एग्जामिनेशंस होने वाले हैं उसके बारे में। तो यहाँ पे हम लोग सारे एग्जाम्स का लिस्ट आपको, आपके सामने देख ही सकते हैं और इसका जो PDF है मैं आपको ऑलरेडी शेयर कर दूंगा और ये आप वहाँ से डाउनलोड करके भी देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग सबसे पहले जो मेन एग्जामिनेशन है उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगले साल का जो सी एस सी prelims है, UPSC की जो prelims है 2021 के लिए, यह होने वाली है 27 जून 2021 को। तो ये डेट आपको ध्यान में रखना होगा। जो लोग 2021 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनको इस डेट को अभी से सेव कर लेना चाहिए, यह 27 जून को होने वाला है। तो इसका जो नोटिफिकेशन है यह फरवरी में आएगा, 10 फरवरी को आप देख सकते हैं। और यहाँ पर इसका जो लास्ट डेट रहने वाला है वह 2 मार्च रहेगा, ठीक है। तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं, इस बार भी 3 मार्च के आसपास ही था। तो ये हो गया आपका डेट। और यह जो है ये सी एस सी prelims भी है और साथ के साथ हम लोग जानते हैं कि I F O S का भी prelims साथ में ही होता है, एक ही एग्जामिनेशन होता है। तो ये डेट आपको याद रखना है, 27 जून को अगले साल UPSC का जो prelims है 2021 वाला वह होने वाला है। तो इसी लिस्ट में अगर आप देखिएगा तो मेंस का भी डेट दिया गया है। तो मेंस का जो डेट है यह बताया गया है 17 सितंबर, ठीक है, और ये 5 दिन के अंतर्गत हो जाएगा मेंस, सीएससी का मेंस यह हो जाएगा। और वही आईएफओएस का अगर आप मेंस देखिएगा तो यह 21 नवंबर को होने वाला है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको सारी डेज पता चल गए होंगे सीएससी एग्जाम से रिलेटेड। और यहाँ पे बाकी एग्जामिनेशंस भी हैं जिसके डेट्स मैं आपको अभी दिखाता हूं, पर यहाँ एक नीचे में नोट में आप देखिए, नोट 2 हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जो लोग इस साल एग्जामिनेशन दे रहे हैं उनके लिए। तो हम लोग जानते हैं कि इस साल जो है 4 अक्टूबर को एग्जामिनेशन होने वाला है। तो इसका जो मेंस है वह एक तरीके से डिसाइड किया गया है 8 से लेके 17 जनवरी तक के बीच में हो जाएगा। मतलब 2021 में जनवरी में आपको देख सकते हैं 8 से लेके 17 जनवरी के बीच में होगा, ठीक है। पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरी चीज़ यहाँ पे आईएफओएस का जो एग्जामिनेशन है उसका भी मेन्स यहाँ पे 28 फरवरी से स्टार्ट होने की बात कही जा रही है और यह 10 दिन तक चलने की बात है, ठीक है। तो ये डेट दोनों हमें नोट 2 और नोट 3 को आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा। अब बाकी एग्जामिनेशन में सीडीएस एग्जामिनेशन हम लोग जानते हैं तो यह 7 फरवरी को होने की बात कही है। एनडीए का एग्जामिनेशन जो है यह 18 अप्रैल को हो जाएगा। आईईएस का एग्जामिनेशन अगर आप देखिएगा तो यह 17 जुलाई को हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी डेट्स हम लोग एक तरीके से ध्यान में रख सकते हैं। सीएपीएफ का भी एग्जामिनेशन अगर आप देखिएगा तो 8 अगस्त को है। इंजीनियरिंग अगर सर्विसेज का prelims देखिएगा तो यह भी 18 जुलाई को है, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन है, ऑब्वियसली आप PDF को रेफर कर सकते हैं। तो आने वाले साल में that is 27 जून के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे चैनल के साथ ऑब्वियसली बने रहिए। मैपिंग का, मैपिंग के वीडियोस आप ऑलरेडी देख रहे होंगे, प्लेलिस्ट पड़ी हुई है। जो भी pt365 है विजन वाली, वो सारा कुछ हम लोग कवर करवा रहे हैं और काफ़ी हॉलिस्टिक कवरेज है। मतलब आपको किताब को साथ में पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी क्योंकि इतना हॉलिस्टिक कवरेज हम लोग करवा रहे हैं, चाहे वो इन्वायरमेंट का हो, आईआर का हो, polity का हो, तो काफ़ी कॉम्प्रहेंसिव कवरेज है। इवन अगर आप देखिएगा तो स्पेक्ट्रम के पॉडकास्ट वगैरह चल रहे हैं जिसको आप कभी भी सुन सकते हैं। फिर अगर आप नोटिस करेंगे तो बर्निंग इश्यूज भी हम लोग करवा रहे हैं। साथ के साथ आपको एक कंप्लीट पैकेज मिल जाएगा हर एक सब्जेक्ट का। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट ही कराया जा रहा है, सारे सब्जेक्ट्स के ऊपर में इक्वल लेवल का फोकस किया जा रहा है। तो इसलिए हमारे चैनल को ऑब्वियसली आप सब्सक्राइब कर लीजिए। यह रहा हमारा टिप्स फॉर यूपीएससी चैनल जो है, ये टेलीग्राम चैनल है, इसको आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। यूट्यूब के नोटिफिकेशंस अगर नहीं जाते तो आपको टेलीग्राम चैनल के नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। साथ के साथ अगर आप देखिएगा तो यहाँ इस चैनल पे हम लोग बुक्स, क्विज और बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस और बहुत सारे इंपॉर्टेंट नोट्स भी शेयर करते रहते हैं। तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और जो हमारा प्रेजेंट यूट्यूब का चैनल है उसको भी सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और वही है आप लोग हमारे साथ बने रहिए जिससे हम लोग अगले साल की भी प्रिपरेशन अच्छे तरीके से कर सके और साथ के साथ आपका जो नाम है वो फाइनल लिस्ट में आ जाए। ठीक है, तो मेरे ख्याल से आपको यह PDF अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। डेट याद रखना है 27 जून, अगला जो सीएसई का prelims है 27 जून को है, तो अभी से आप इस डेट को मार्क कर लीजिए अपने कैलेंडर पे। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, हमारे चैनल के साथ बने रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।